नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग बिहार SSC में अब तक पूछे गए सभी प्रश्नों के आधार पर सब्जेक्ट वाइज GK जीएस की सटीक एवं शानदार स्टडी कर रहे हैं। आज हम लोग फिजिक्स का पार्ट फोर वीडियो देखेंगे। जो पीछे का वीडियो नहीं देखें वो प्ले लिस्ट में जाकर जरूर देख ले। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि रेडियो सक्रिय पदार्थ भंडारित करने के लिए बने पात्र इससे बने होते हैं, यानी कि रेडियो सक्रिय पदार्थ को कि जो जिस पात्र में रखा जाता है वो पात्र किसका बना होता है, तो वो सीसा का बना होता है। इसका करेक्ट आंसर है लेड, है ना, लेड यानी सीसा का बना होता है, ठीक है। रेडियो सक्रिय पदार्थ कहते किसे मालूम? जैसे कि जिस पदार्थों से अल्फा बीटा गामा किरणें स्वतः निकलती है उसे रेडियो सक्रिय तत्व कहा जाता है, ठीक है। रेडियो सक्रियता की खोज किसने किया था? तो हेनरी बेक्वेरेल ने किया था। और जैसे कि रेडियो सक्रिय तत्व में आता है यूरेनियम, थोरियम, पोलोनियम और रेडियम, ये सभी रेडियो सक्रिय तत्व है, ठीक है। अच्छा, रेडियम की खोज किसने किया था? तो रेडियम और पोलोनियम ये दोनों की खोज किया था मैरी क्यूरी और पियरे क्यूरी ने किया था। नेक्स्ट है कि थ्री डी फिल्म देखने के लिए प्रयुक्त चश्मे में होते हैं, तो थ्री डी फिल्म देखने के लिए प्रयुक्त चश्मे में क्या होता है? तो पोलराइड होता है, ठीक है। पोलराइड यानी ध्रुवण, ठीक है, ध्रुवण यानी कि ध्रुवित होता है थ्री डी फिल्म देखने के लिए प्रयुक्त चश्मे में, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन डायरेक्ट आता है कि ध्रुवण किस में नहीं होता है, तो ध्वनि में ध्रुवण नहीं होता है और प्रकाश में प्रकाश तरंग जो होता है उसमें ध्रुवण होता है, ठीक है। तो वही ध्रुवण ये है पोलराइड, ठीक है, याद रखना है। क्वेश्चन ऐसे डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि ध्वनि में क्या नहीं होता है, ध्रुवण नहीं होता है, ध्वनि में ध्रुवण नहीं होता है और प्रकाश तरंग में ध्रुवण होता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन आता है कि धूप के चश्मे की पावर कितना होता है, तो धूप के चश्मे की पावर जीरो डायोप्टर होता है, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट है कि डिटर्जेंट किस सिद्धांत पर सतहों की सफाई करते हैं, ठीक है। तो डिटर्जेंट जो है वो किस सिद्धांत पर सतहों की सफाई करते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पे कार्य करता है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पे कार्य करता है। पृष्ठ तनाव में होता क्या, देखिए डिटर्जेंट डालने पर क्या होता है, जैसे कि आप लोग घर में कपड़ा जो धोते हैं तो सर्फ डालते हैं ना, तो वो जो डालते हैं के बाद क्या होता है, पृष्ठ तनाव उसका कम हो जाता है और जो उसका जो कपड़े का मैल होता है वो अंदर जाता, मतलब जाकर वो सफाई कर देता है, मैल निकाल दिया जाता है, ठीक है। तो पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, ठीक है। और पृष्ठ तनाव से दो तीन क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है किसके कारण, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है पृष्ठ तनाव के कारण होता है। अच्छा, पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या होता है, न्यूटन प्रति मीटर होता है। अब देखिए जो मच्छर होता है पानी, पानी में, जैसे कि कोई गंदा पानी है बहुत दिनों से, तो मच्छरों को मारने के लिए भी उसमें किरोसिन ऑयल मिला जाता है ताकि पृष्ठ तनाव कम होता है, है ना, और मच्छर नहीं उस पर जम पाता, ठीक है। तो इस उसमें भी पृष्ठ तनाव का कारण नहीं रहता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी धातु विद्युत की कुचाल सुचालक है? तो कौन सी धातु विद्युत की सुचालक है? तो विद्युत की सुचालक तो सभी धातु है। तो क्वेश्चन में यहाँ ये होना चाहिए कि कौन सी धातु विद्युत की सर्वाधिक सबसे ज़्यादा सुचालक है? तो सबसे ज़्यादा सुचालक है चांदी, है ना। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, चांदी जो है विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है, ठीक है। अब चांदी से कई प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है, जैसे न्यूनतम प्रतिरोध वाला धातु कौन सा है? तो वो चांदी है, ठीक है। सबसे ज़्यादा सुचालक जो है वही क्या है, न्यूनतम प्रतिरोध वाला धातु भी होगा वही चांदी, ठीक है। चांदी की परमाणु संख्या कितना होता है? तो 47 होता है और इसका प्रतीक क्या है, ए जी, ठीक है। चांदी का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो वो राजस्थान है। और सबसे ज़्यादा चांदी का उत्पादन किस देश में होता है? तो मेक्सिको में होता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित ग्रहों के गुरुत्वाकर्षण के मामले के सही अवरोही क्रम में अनुक्रम है, है ना। तो गुरुत्वाकर्षण के मामले में अवरोही क्रम में ये सजा हुआ कौन सा है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जैसे गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो ऑप्शन में से पृथ्वी का होता है, उससे कम होता है यूरेनस, उससे कम होता है नेपच्यून, उससे कम होता है शनि का, ये अवरोही क्रम में। तो पृथ्वी, यूरेनस यानी अरुण ग्रह, नेपच्यून यानी कि वरुण ग्रह, उसके बाद शनि का होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर चार होता है, ठीक है। अब यहाँ से इस चैप्टर से कई क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे कि एक क्वेश्चन आ जाता है कि सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह कौन सा है, तो आपको याद रखना है कि जैसे सूर्य से दूरी के क्रम में सभी ग्रहों को आपको याद रखना है, कई क्वेश्चन वहाँ से बन जाएगा आपका, ठीक है। तो सूर्य से दूरी के क्रम में है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, फिर बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ठीक है। ये आठ ग्रह हो गया, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। अब क्वेश्चन जैसे ये पूछा गया कि सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह कौन सा है, तो बुध आंसर हो गया आपका। और सूर्य से सबसे दूर का ग्रह कौन सा है, तो वो वरुण हो जाएगा आंसर, ठीक है। और एक क्वेश्चन आता है कि क्षुद्र ग्रह कहाँ होता है? क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति के बीच क्षुद्र ग्रह होता है, ठीक है। मंगल और बृहस्पति के बीच क्षुद्र ग्रह होता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन आंतरिक ग्रह नहीं है, ये क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा, तो आपको याद रखना है ये क्षुद्र ग्रह के ये बाएं साइड जो है ये आंतरिक ग्रह होता है और दाहिने साइड जो होता है क्षुद्र ग्रह के वो बाह्य ग्रह होता है, बाएं साइड वाला आंतरिक ग्रह होता है। तो आंतरिक ग्रह में आ गया बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, और बाह्य ग्रह में आ गया बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। इसे याद भी चार आठों ग्रह को इस तरह याद रख लेना है, बृहस्पति सॉरी बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, है ना, बृहस्पति, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये चार हो गया, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, फिर बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ऐसे याद रख लेना है। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो बुध सबसे छोटा ग्रह बुध है और सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति ग्रह है और सबसे छोटा ग्रह तो बुध ग्रह है, ठीक है। तो ऐसे याद रख लेना है। और सबसे ज़्यादा उपग्रह किस ग्रह का है? तो सबसे ज़्यादा उपग्रह जो है वो है शनि के पास है। सबसे ज़्यादा उपग्रह अभी है शनि के पास 145 है। उसके बाद है बृहस्पति के पास है पंचानवे उपग्रह है, ठीक है। तो ये याद रखना है, ठीक है। और सबसे चमकीला तारा पूछा जाता है, सांझ का तारा, भोर का तारा, तो किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि पृथ्वी किन दो ग्रहों के बीच है, तो यहाँ से आप इससे आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं ना, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, यानी कि पृथ्वी है शुक्र और मंगल के बीच है, ठीक है। तो ऐसे इससे इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो यानी कि ये जो दूरी के क्रम में है ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि आँख की पुतली या आईबॉल के संकुचन के कारण एक दूरदृष्टि वाली आँख देख सकती है केवल, तो इसका आंसर क्या होगा? देखिए दूरदृष्टि वाली क्या होता है, देखिए जोन जो दृष्टि होता है उसको स्पष्ट रूप से देखते हैं, ठीक है। जैसे दूरदृष्टि है तो दूर की वस्तुओं को देखिएगा, ठीक है। ये हमें ऐसे याद रख लीजिए कि जो दृष्टि है दोष है, ठीक है, जो दोष है वहाँ की वस्तु देखेंगे, यानी कि दूरदृष्टि दोष है तो दूर की वस्तु देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा कि दूर की वस्तुएं जिसे उत्तल लेंस का, दूर की वस्तुएं देख सकते हैं और जिसे उत्तल लेंस का उपयोग करते हुए ठीक कर दिया गया है, यानी कि दूरदृष्टि को कैसे ठीक किया जाता है, तो उत्तल लेंस का प्रयोग करके ठीक किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो गया, ठीक है। देखिए अब क्वेश्चन डायरेक्ट ये आ जाता है कि दूरदृष्टि को कैसे ठीक किया जाता है, निकट दृष्टि को, दृष्टि दोष को किस लेंस से ठीक किया जाता है, तो इसे याद ऐसे रखिए। देखिए दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए किसका, उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ये आपको याद भी होगा और इस तरह से याद रख लेना है ताकि कभी जीवन में भूले नहीं और कन्फ्यूजन ना हो। और निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ये दोनों में कभी कन्फ्यूजन ना हो तो ऐसे इसको कैसे याद करना है, देखिए दूर दृष्टि दोष, दूर में दो लेटर है, दो लेटर वाले को ठीक करने के लिए तीन लेटर वाला लेंस चढ़ाएंगे उत्तल, और ये तीन लेटर वाले को ठीक करने के लिए चार लेटर वाला लेंस चढ़ाएंगे अवतल लेंस, ठीक है। तो इससे याद हो गया। अच्छा, जरा दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, द्विफोकसी लेंस का प्रयोग किया जाता है। जरा दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए द्विफोकसी लेंस का प्रयोग किया जाता है। द्विफोकसी यानी उसमें अवतल लेंस और उत्तल लेंस दोनों रहता है। और ओ बिंदुकता रोग को ठीक करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो बेलनाकार लेंस का प्रयोग किया जाता है। और मोतियाबिंद को ठीक करने के लिए, तो मोतियाबिंद का ठीक करने का एकमात्र उपाय ऑपरेशन होता है। नेक्स्ट है कि लक्स इसकी इकाई है, तो लक्स किसकी इकाई है? तो लक्स है ये प्रदीप्ति की इकाई है लक्स, ठीक है। प्रदीप्ति की इकाई क्या है? लक्स है, यानी कि एसआई मात्रक से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कुछ इंपॉर्टेंट जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। अब जैसे ये ताप है, ताप का एसआई मात्रक क्या होता है? ताप का एसआई मात्रक होता है केल्विन, ठीक है। और द्रव्यमान का एसआई मात्रक क्या होता है? तो किलोग्राम होता है। और बल का एसआई मात्रक क्या होता है? तो बल और भार ये दोनों का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, ठीक है। लंबाई का एसआई मात्रक मीटर, समय का सेकंड, विद्युत धारा का एम्पियर, पदार्थ की मात्रा का मोल और ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक कैंडेला होता है, इसे याद रखना है। नेक्स्ट है कि एक अश्वशक्ति का समतुल्य है, तो एक अश्वशक्ति बराबर कितना होता है? 746 वाट होता है। कई बार एग्जामों में पूछा गया है और बहुत एग्जाम में पूछा गया है ना, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक अश्व, देखिए बहुत ईजी है, लेकिन कई बार एग्जाम में, कई एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। रेलवे में पूछा गया, एसएससी में पूछा गया है, ठीक है। तो एक अश्वशक्ति बराबर 746 वाट होता है। अच्छा, शक्ति का मात्रक एसआई मात्रक क्या होता है? तो वाट होता है, शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है। नेक्स्ट है, यदि एक अवतल दर्पण में वस्तु एवं प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर है तो प्रतिबिंब है। यदि एक अवतल दर्पण में वस्तु एवं प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर है तो प्रतिबिंब कैसा होगा? तो क्या होगा? वस्तु के समान आकार का होगा। इसका करेक्ट आंसर है वस्तु के समान आकार का होता है, ठीक है। यदि अवतल दर्पण में वस्तु और प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर होगा तो प्रतिबिंब कैसा होगा? वस्तु के समान आकार का होगा। अब अवतल दर्पण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कार के हेडलाइट में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। दंत चिकित्सक जो है वो डॉक्टर लोग है, वो किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और कार में जो पीछे देखने के लिए, पश्च दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग होता है? तो वो उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, ऊष्मागतिकी का कौन सा नियम कहता है कि बिना किसी बाह्य कारक की सहायता के किसी कम ताप वाली वस्तु से किसी उच्च ताप वाली वस्तु को ऊष्मा स्थानांतरित नहीं की जा सकती है? तो पहला नॉर्मली क्या होता है, देखिए जब ऊष्मा उच्च ताप से निम्न ताप की ओर जाती है, ठीक है, हमेशा क्या है, ऊष्मा क्या होता है, निम्न ताप की ओर आता है उच्च ताप से, ठीक है, उच्च ताप से ऊष्मा क्या है, निम्न ताप की ओर जाती है। तो ये कहा गया है कि ऊष्मा गति का कौन सा नियम है कि बिना किसी बाह्य कारक की सहायता के किसी कम ताप वाली यानी कि निम्न ताप वाली वस्तु से उच्च ताप वाली वस्तु को ऊष्मा स्थानांतरित नहीं की जा सकती है।
ठीक है, तो ये ऊष्मा गतिकी का कौन सा नियम है? तो ऊष्मा गतिकी का ये है दूसरा नियम, है ना। इसका करेक्ट आंसर है ये ऊष्मा गतिकी का दूसरा नियम है। देखिए ऊष्मा गतिकी का तीन नियम है, ठीक है। वो तीन नियम है कौन कौन सा है? एक है शून्य नियम, है ना, शून्यांकी नियम बोला जाता है, और दूसरा है प्रथम नियम, और तीसरा है द्वितीय नियम। यानी कि ऊष्मा गति का तीन नियम है, लेकिन दूसरा तक है, तीसरा नियम नहीं है, मतलब तीसरा नहीं होता है। शून्यांकी नियम है, प्रथम नियम है और द्वितीय नियम है, यही तीन नियम है, ठीक है। तो शून्यांकी नियम में क्या होता है, इस शून्यांकी नियम से तापीय संतुलन, वो ताप के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। और प्रथम नियम में ऊर्जा संरक्षण का नियम मिलता है, ठीक है। और दूसरा जो है नियम है उसमें क्या है, यही मिलता है कि बिना किसी बाह्य कारक के कम ताप वाली वस्तु से उच्च ताप वाली वस्तुओं को ऊष्मा स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये याद रखना है। नेक्स्ट है कि एक वायुयान की ध्वनि सामान्यतः इसके संगत होती है। तो वायुयान की ध्वनि जो है एरोप्लेन की, उसकी कितने लगभग कितने होता है, तो वो होता है सौ डेसिबल के आसपास, है ना, सौ डेसिबल होता है, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है कि डब्ल्यू एच ओ ने कितना डेसिबल ध्वनि को कर्णप्रिय एवं मानव स्वास्थ्य के लिए सुरक्षित बताया है? तो पैंतालीस डेसिबल को डब्ल्यू एच ओ द्वारा मानव स्वास्थ्य के लिए सुरक्षित बताया गया है, ठीक है। ध्वनि मापने की इकाई क्या होता है? डेसिबल होता है। ध्वनि मापने की इकाई डेसिबल होता है। और ध्वनि सबसे अधिक गति किस किसमें करता है? तो सबसे अधिक गति करता है ठोस में, उसके बाद द्रव, और सबसे कम गति करता है गैस में, ठीक है। और ध्वनि में ध्रुवण नहीं होता है, प्रकाश में होता है, ठीक है, याद रखना है, क्योंकि ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है और प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग है। तो इसे याद ऐसे रख लेना, ध्वनि दैर्ध्य यानी ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है, प्रकाश प्रस्थ यानी प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग है। नेक्स्ट है कि एक नैनोमीटर बराबर है, ठीक है, एक नैनोमीटर बराबर कितना होता है? तो दस के पावर माइनस नौ मीटर होता है, ठीक है। एक नैनोमीटर बराबर दस के पावर माइनस नौ मीटर में। तो ऑप्शन में क्या है, सेंटीमीटर में ऑप्शन में दिया है, तो इस सेंटीमीटर में बदलने के लिए क्या करते हैं, मीटर में है तो सेंटीमीटर में बदलने में तो सौ से गुना कर देंगे, यानी दस के पावर दो यहाँ प्लस में जाएगा, तो ये क्या है माइनस हो जाएगा, दस के पावर माइनस सात हो जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चार है, दस के पावर माइनस सात सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है तो आपको याद रखना है, इससे कुछ इंपॉर्टेंट जैसे कि होता है क्या, deci centi milli micro nano, है ना। तो डेसी में क्या आ जाएगा, डेसी सेंटी मिली माइक्रो, है ना। डेसी में क्या है दस के पावर माइनस वन, सेंटी में क्या है दस के पावर माइनस टू, मिली यानी कि दस के पावर माइनस थ्री, माइक्रो में आता है दस के पावर माइनस छः मीटर और नैनो में आ जाएगा। फिर क्या होता है, देखो डेसी सेंटी मिली माइक्रो, फिर होता है माइक्रो के बाद नैनो, है ना, नैनो में आ जाएगा दस के पावर माइनस नौ। फिर आपको पूछा जाता है पीको, पीको में आएगा दस के पावर माइनस बारह। फिर है फेमटो दस के पावर माइनस पंद्रह। फिर है ऑटो, ऑटो यानी दस के पावर माइनस अठारह, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद रखना है, ज़्यादा पूछा जाता है ये नैनोमीटर और माइक्रोमीटर, ठीक है। नैनो ये दस के पावर माइनस नौ और माइक्रो में पूछा जाता है दस के पावर माइनस छः वाला। नेक्स्ट है सौर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है, तो सौर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है, नाभिकीय संलयन है। इसका करेक्ट आंसर है नाभिकीय संलयन है, ठीक है। अब नाभिकीय संलयन है, अब यहाँ से तीन चार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे कि सौर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत हो गया नाभिकीय संलयन। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है, तो हाइड्रोजन बम भी नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर आधारित है। अब इसे याद, एक है क्या, परमाणु बम, तो परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित है, वो नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है। अब इसमें कंफ्यूजन ना हो, और ये वाला जो है सौर ऊर्जा और हाइड्रोजन बम, ये दोनों याद भी रहे, तो ऐसे रिलेट करिए कि सूर्य में जो है सबसे ज़्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है, तो हाइड्रोजन पाया जाता है। तो सूर्य का जो ऊर्जा स्रोत है नाभिकीय संलयन है, तो इसीलिए हाइड्रोजन उसमें ज़्यादा है, यानी कि हाइड्रोजन भी, हाइड्रोजन बम भी नाभिकीय संलयन पर आधारित है, ठीक है। तो हाइड्रोजन बम और सूर्य वाला एक साथ रिलेट हो गया, बच गया क्या, परमाणु बम, परमाणु बम नाभिकीय विखंडन पर आधारित है, तो इसे याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, जब किसी कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो जो छड़ पर कौन सा आवेश होगा, जब किसी कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़ पर कौन सा आवेश होगा, तो कांच की छड़ पर धन आवेश होता है और रेशम पर ऋण आवेश होता है, ठीक है। इसे याद रख लेना है। देखिए कांच की छड़, छड़ क्या है, मजबूत है, रेशम क्या है, वो थोड़ा सा लचीला है, तो रेशम ऐसे रिलेट कर लीजिएगा तो आपको याद रहेगा। छड़ यानी मजबूत है यानी धन आवेशित, धन आवेश इस पर होता है, रेशम क्या है, कमजोर है, तो ये क्या है, ऋण आवेश होता है इस पर, ठीक है। अच्छा, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है कूलाम्ब होता है, ठीक है। तो यहाँ पूछा गया था कांच की छड़ पर, तो धन आवेश, इसका आंसर हो गया दो। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि हम नहीं सुन सकते हैं, तो कौन सी ध्वनि नहीं सुन सकते हैं, तो पहले ये जानना है कि ध्वनि जो हम सुन सकते हैं वो कौन सा होता है। तो हम लोग जो सुन सकते हैं बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच जो ध्वनि है हम लोग सुन सकते हैं, ठीक है। यानी बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच, यानी इसको सुन सकते हैं, ये बीस और बीस हर्ट्ज से और बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में है, इसको भी सुन सकते हैं और इसको भी सुन सकते हैं, तो इसको नहीं सुन सकते हैं। ये क्या बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक हो गया, यानी कि ये ध्वनि हम लोग नहीं सुन सकते, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है, ये श्रव्य ध्वनि कहा जाता है, ठीक है। ये तीन प्रकार का होता है, एक श्रव्य ध्वनि, एक अवश्रव्य ध्वनि और एक पराश्रव्य ध्वनि। तो डायरेक्ट पूछ लिया जाता है आपसे कि श्रव्य ध्वनि की रेंज है, तो श्रव्य ध्वनि का ये हो गया, और अवश्रव्य यानी कि बीस हर्ट्ज से कम होता है वो अवश्रव्य तरंग कहलाता है। अब पराश्रव्य तरंग जो है वो बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर हो जाता है, जैसे ये पराश्रव्य तरंग में आ गया, ठीक है। तो ये याद रखना है।
नेक्स्ट है कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्यों? तो क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधिक होता है, ठीक है, दाब अधिक होने के कारण पानी का क्वथनांक ऊपर उठ जाता है, ठीक है, याद रखना है। और एक क्वेश्चन ऐसे आता है कि स्याही से भरा फाउंटेन पेन ऊंचाई पर क्यों लीक हो जाता है, यानी कि हवाई जहाज़ में जब पेन लेके चलता है तो लीक क्यों हो जाता है? तो वो वायुमंडलीय दबाव कम हो जाने के कारण वो होता है। नेक्स्ट है एम के एस प्रणाली में त्वरण का मात्रक क्या है? तो एम के एस प्रणाली में त्वरण का मात्रक क्या है? तो वही है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, ठीक है। विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं और वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है, ठीक है। त्वरण एक सदिश राशि है, ये याद रखना है। नेक्स्ट है कि आमीटर से क्या मापा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से एग्जाम में पूछा जाता है बार बार। आमीटर से क्या मापा जाता है? तो विद्युत धारा मापा जाता है। और विद्युत धारा मापने की इकाई क्या है? तो एम्पियर है। ये दोनों आपको याद रखना है, कंफ्यूजन भी नहीं होना, ठीक है। विद्युत धारा मापने वाला यंत्र जो है वो आमीटर है और इकाई जो है विद्युत धारा मापने का एसआई मात्रक जो है वो है एम्पियर, ठीक है, वो है एम्पियर, याद रखना है। अच्छा, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? तो वो है कूलम्ब है। देखिए विद्युत धारा का एसआई मात्रक हो गया एम्पियर, लेकिन विद्युत आवेश अगर पूछे तो उसका मात्रक है कूलम्ब। नेक्स्ट है कि साबुन को जल में घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव क्या होगा? तो जल में घोलने पर पृष्ठ तनाव क्या होता है? कम हो जाता है, है ना। इसका करेक्ट आंसर है घट जाएगा, ठीक है। पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक न्यूटन प्रति मीटर है और वर्षा की बूंदें जो गोलाकार होती है वो पृष्ठ तनाव के कारण ही होता है। नेक्स्ट है कि गंदे जल में जमे हुए मच्छरों को नष्ट करने के लिए केरोसिन तेल का उपयोग किया जाता है, क्योंकि, तो क्यों किया जाता है? क्योंकि ये जल के पृष्ठीय तनाव को कम कर देता है, जल के पृष्ठीय तनाव को कम कर देता है, ठीक है। ये पृष्ठ तनाव को कम करने के लिए ये केरोसिन ऑयल मिलाया जाता है और उसमें क्या मच्छरों को, मच्छर भी नष्ट हो जाता है, ठीक है। और वर्षा की बूंदें जो गोलाकार होती है वो पृष्ठ तनाव के कारण होता है। तो ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कैंची में कितने लीवर होते हैं? तो कैंची में कितने लीवर होते हैं? तो दो लीवर होता है, कैंची में दो लीवर होता है। नेक्स्ट है कि चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान निम्नलिखित में से कौन सा विक्षेपित नहीं हो सकता है? चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान निम्नलिखित में से कौन सा विक्षेपित नहीं हो सकता है? तो न्यूट्रॉन जो है ये विक्षेपित नहीं हो सकता, ठीक है। न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था? चैडविक ने किया था। और प्रोटॉन की खोज किसने किया था? तो गोल्डस्टीन ने किया था। प्रोटॉन का नाम दिया था रदरफोर्ड ने, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? तो जे जे थॉम्सन ने किया था। नेक्स्ट है मेक संख्या का उपयोग किसकी चाल निर्धारण करने में किया जाता है? तो मेक संख्या का प्रयोग जो है ये किसकी चाल निर्धारण करने में किया जाता है? तो विमान है ना, विमान की चाल निर्धारण करने में मेक संख्या का प्रयोग किया जाता है। अच्छा, वायु वेग को किस उपकरण द्वारा मापा जाता है? तो एनीमोमीटर द्वारा मा, मापा जाता है, ठीक है। एनोम एन एनोमीमीटर, एनेमोमीटर से ये वायु का वेग मापा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा किसमें होता है? तो ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा ठोस में होता है, उसके बाद द्रव में होता है, उससे सबसे कम होता है गैस में होता है। तो यहाँ पर इसमें कौन सा हो जाएगा हो जाएगा इस्पात, है ना। इस्पात में सबसे ज़्यादा ध्वनि का वेग होगा। ध्वनि कौन सा तरंग है? ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है और प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग है। ध्वनि में ध्रुवण नहीं होता है, जबकि प्रकाश में ध्रुवण की क्रियाएं होती है। नेक्स्ट है कि संधा संधारित्रों का नाम दिया जाता है, तो संधा संधारित्रों का नाम दिया जाता है इनमें से प्रयुक्त परावैद्युत पदार्थ के अनुसार, है ना। तो प्रयुक्त परावैद्युत पदार्थ के अनुसार दिया जाता है। अब परावैद्युत पदार्थ कहते किसे हैं? तो उन चालक पदार्थों को परावैद्युत कहते हैं जिनके अंदर विद्युत क्षेत्र पैदा करने पर वे ध्रुवित हो जाते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। तो दोस्तों इस तरह से फिजिक्स का पार्ट फोर वीडियो होता है समाप्त। और पिछली वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि बिंबिसार किस राजवंश का शासक था? तो बिंबिसार हर्यक वंश का शासक था, हर्यक वंश का संस्थापक था बिंबिसार। और आज का क्वेश्चन है कि बिहार के जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा और कोई भी डाउट हो तो कमेंट में पूछिएगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है, आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी छोटी बातों में खोने ना दे। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों।